हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार। आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर और आज के इस वीडियो में हम ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। तो रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से। अभी हाल ही में वन नेशन वन इलेक्शंस पर जो सिफारिश की गई है, इस कमेटी के अध्यक्ष हैं पूर्व president Ramnath Kovind ji. Light combat aircraft Tejas ये उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनी है मोहिना सिंह। अभी हाल ही में जो विश्व का सबसे ऊंचा टावर है इसका लोकार्पण किया गया है छत्तीसगढ़ में। ऑस्ट्रेलिया का जो प्रसिद्ध मेलबर्न यूनिवर्सिटी है इसने भारत में अपना पहला ग्लोबल सेंटर ओपन किया है राजधानी दिल्ली में। हाल ही में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के नए महानिदेशक बने हैं अनुराग गर्ग। और चंद्रमा और मंगल के बाद कैबिनेट ने अभी हाल ही में शुक्र मिशन के लिए मंजूरी दे दी है। तीसरे वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 का आयोजन किया गया है दिल्ली में। और भारतीय केंद्रीय कैबिनेट ने चंद्रयान फोर मिशन के लिए कुल 2104.06 करोड़ रुपीस का आवंटन किया है। भास्कर पोर्टल रिसेंटली केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी ने लॉन्च किया। और हाल ही में भारत ने तूफान यागी से प्रभावित देशों की हेल्प करने के लिए ऑपरेशन सद्भाव की शुरुआत करी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या इसे आप कह सकते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसने रिसेंटली किस देश को कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया है? तो ये भी हाल ही में घोषित किया गया है जॉर्डन को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर जो टर्म लिखा हुआ है कुष्ठ रोग यानी कि लेप्रोसी, इसका क्या मतलब है? देखिए, इसे हैंसन बीमारी के नाम से भी जाना जाता है। लंबे समय तक चलने वाली ये संक्रामक बीमारी है जिसे ठीक तो किया जा सकता है और इससे त्वचा पर घाव हो जाते हैं और ये नसों तक को नुकसान पहुंचा सकता है। और मुख्य रूप से यदि देखा जाए तो त्वचा, आंखों, नाक और बाहरी नसों पर ही अपना असर डालता है। तो इस रोग से अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने जॉर्डन को मुक्त करार दे दिया है, जो कि सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। जॉर्डन ने 20 से अधिक वर्षों से किसी भी स्थानीय मामलों की रिपोर्ट नहीं की है, जिसके कारण स्वतंत्र मूल्यांकन के बाद ये घोषणा की गई है। कुष्ठ रोग अभी भी 120 से अधिक देशों को प्रभावित करता है, जिसमें हर साल दो लाख से अधिक नए मामले सामने आते हैं। यदि बात की जाए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, स्थापना इसकी सेवन्थ ऑफ अप्रैल 1948 में हुई, जेनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर। टेड्रोस अधानोम वर्तमान में हो जाएंगे इसके अध्यक्ष। अभी कुछ दिन पहले ही जॉर्डन को हमने मैप के थ्रू डिस्कस किया था कि भाई ये जो जॉर्डन है ये मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर से सीमा साझा नहीं करता है। इसकी कैपिटल हो जाएगी अम्मान, करेंसी हो जाएगी दिनार। और अभी हाल ही में जो किंग अब्दुल्ला द्वितीय है, इन्होंने जफर हसन को जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। ठीक है, अब यदि मैं अदर ऑप्शन की बात करूं तो कैमरून, कैमरून एक अफ्रीकी कंट्री है, घाना भी अफ्रीकी कंट्री है, वेनेजुएला जो कि साउथ अमेरिका के अंतर्गत आता है।
अब कैमरून को मैंने ऑप्शन में लिखा है, आप ये जरूर याद रखें कि मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला ये दुनिया का पहला देश बना है। अब ये क्वेश्चन मैं आपको क्यों पढ़ा रही हूँ, अभी छत्तीसगढ़ वार्डन का एग्जाम हुआ था 15 सितंबर को, उसमें ये क्वेश्चन एज इट इज पूछा गया था। अब ऑप्शन में कैमरून भी था और घाना भी था, तो कुछ स्टूडेंट ने घाना टिक किया है और कुछ स्टूडेंट ने कैमरून टिक किया है। मुझे मेल्स भी आ रहे थे कि कौन सा आंसर इसमें सही है। देखिए, मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला जो पहला देश है इसमें कैमरून ही राइट आंसर था। घाना यदि ऑप्शन में है तो याद रखें ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला ये पहला देश है, तो दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। वेनेजुएला की यदि मैं बात करूं जो कि साउथ अमेरिकी कंट्री है, अपने सभी ग्लेशियर्स को खोने वाला दुनिया का पहला देश यही हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं सवाल नंबर दूसरे की तरफ। राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? दो साल बाद इसे होस्ट करने जा रहा है यूरोपियन कंट्री स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड के ग्लासगो में इसका आयोजन किया जाएगा। देखिए, पहले इसकी मेजबानी ये करने जा रहा था ऑस्ट्रेलिया का विक्टोरिया शहर, लेकिन बढ़ती लागतों को जिम्मेदार ठहराते हुए जुलाई 2023 में यानी कि लास्ट ईयर इसने मेजबानी से अपना नाम वापस ले लिया था। ग्लासगो 10 साल पहले राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कर चुका है और अभी नेक्स्ट होस्ट करने जा रहा है ये स्कॉटलैंड का ग्लासगो ही। अब स्कॉटलैंड के बारे में तो हम देखेंगे। सबसे पहले यदि मैं बात करूं कॉमनवेल्थ गेम्स की, तो इसकी जो शुरुआत है ये 1930 में की गई थी हैमिल्टन कनाडा से, और ये हर चार साल में आयोजित किए जाते हैं। पिछला यानी कि जो 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे 2022 में इंग्लैंड के बर्मिंघम में आयोजित किए गए थे, तो अब चार साल बाद यानी कि 2026 में इसे होस्ट करने जा रहा है स्कॉटलैंड। अब आप देख सकते हैं स्कॉटलैंड की लोकेशन। देखिए, हम पढ़ते हैं UK, United Kingdom. United Kingdom में ना बेसिकली चार स्टेट आते हैं, जिसमें कि एक तो आपका स्कॉटलैंड ही हो गया, ठीक है, यहाँ पर इंग्लैंड, इसके बाद फिर वेल्स, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, जैसे कि एक हो गया इसमें इंग्लैंड हो गया, स्कॉटलैंड हो गया, स्कॉटलैंड जिसे आप मैप के थ्रू देख रहे हैं, इसके अलावा वेल्स हो गया, और इसके अलावा नदर्न आयरलैंड। आयरलैंड देखिए ये साउथ हिस्सा है आयरलैंड का और ये नदर्न हिस्सा है, तो नदर्न आयरलैंड को मैं यूके में शामिल कर रही हूँ, यूनाइटेड किंगडम में आपके चार स्टेट हैं जो कि यहाँ से मैंने मेंशन कर दिए हैं। देखिए स्कॉटलैंड की कैपिटल गलती से यहाँ पर लिख गया है ग्लासगो। ग्लासगो हालांकि इसकी मेजबानी करने जा रहा है, ये स्कॉटलैंड का शहर ही है, लेकिन इसकी कैपिटल यदि पूछी जाए तो ये हो जाएगी एडिनबर्ग। ठीक है, करेंसी इसकी हो जाएगी पाउंड स्टर्लिंग। राष्ट्रपति हो जाएंगे जॉन सिवनी। यहाँ की कैपिटल को मैं आप लोगों को सुधार करके पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगी। ठीक है, यदि आप करंट से रिलेट करें, हालांकि आज जो हम करंट में पढ़ रहे हैं बाद में जाकर के स्टैटिक का पार्ट बन जाता है। सेम वैसे आप देखें तो इसी स्कॉटलैंड के ग्लासगो में 2021 में कोप 26 का आयोजन किया गया था, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये वादा कर आए थे कि भारत जो है ये आने वाले समय में कब तक, 2070 तक जीरो कार्बन उत्सर्जक देश बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद जब कोप 27 हुआ, कहाँ आयोजित किया गया? ये इजिप्ट में आयोजित किया गया, 2022 का था ये। फिर कोप 28 आयोजित किया गया 2023 में, कहाँ आयोजन हुआ? यूएई में। जलवायु परिवर्तन को लेकर होने वाली बैठक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। पार्टीज का मतलब है इसमें शामिल देश। इसके बाद इस साल होने जा रहा है कोप 29 2024। अब ये कौन सी कंट्री होस्ट करने जा रही है? अजरबैजान। तो कनेक्ट करके ये सभी फैक्ट आप रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, अब ऑप्शन के थ्रू हम स्पोर्ट्स के कुछ इवेंट रिलेट करेंगे। यूएई की यदि बात की जाए तो देखिए वुमन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है ये बांग्लादेश होस्ट करने जा रहा था 2024 का, लेकिन अब अक्टूबर के महीने में ये शिफ्ट हो चुका है, कहाँ पर? यूएई में आयोजित किया जाएगा। इसी 2024 में वुमेन्स का जो एशिया कप है ये संपन्न हुआ है कहाँ पर? श्रीलंका में। दाम्बुला में सारे मैचेस खेले गए, जिसमें कि विजेता ये कौन रहा था? श्रीलंका। और चैंपियंस ट्रॉफी जो नेक्स्ट ईयर होने जा रही है 2025 में, ये पड़ोसी पाकिस्तान होस्ट करने जा रहा है। देखिए आज की इस वीडियो को ना आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा लाइक भी करना है। मैं टारगेट रखती हूँ 5000 लाइक का, और आज 21 सितंबर है, मेरा बर्थडे भी है, तो एज अ बर्थडे गिफ्ट मैं आपसे एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि वीडियो आपने ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, एटलीस्ट एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप तक इसे जरूर पहुंचाना है। ठीक है, तीसरा सवाल है हमारा, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2024 का टाइटल ये किसने जीता है? तो ये भी हाल ही में जीत लिया है ध्रुवी पटेल ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में भारतीय मूल की जो स्टूडेंट है ध्रुवी पटेल, इन्होंने मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2024 का टाइटल अपने नाम किया है। ये जो प्रतियोगिता है ये भारत के बाहर सबसे लंबे समय तक चलने वाली प्रतियोगिता है। बात की जाए यदि मोहना सिंह की, मोहना सिंह का करंट अफेयर तो कल ही हमने डिस्कस किया था। जो मोहना सिंह है ये भी हाल ही में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो कि है तेजस, ये उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनी थी। प्रीति रजक की यदि बात की जाए तो पहली महिला सूबेदार ये बनाई गई है भारतीय सेना में। और इदा शीशा नोंगरांग ये मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनाई गई हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में श्वेत क्रांति 2.0 ये किसने शुरू की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है अमित शाह जी के द्वारा, जो कि वर्तमान में हमारे गृह मंत्री हो जाएंगे। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने भारत के डेयरी सहकारी क्षेत्र को बदलने के लिए श्वेत क्रांति 2.0 की शुरुआत की। ये जो कार्यक्रम है चार प्रमुख क्षेत्रों पर केंद्रित है। कौन-कौन से? महिला किसानों को सशक्त बनाना, दूध उत्पादन बढ़ाना, डेयरी बुनियादी ढांचे को मजबूत करना और डेयरी निर्यात को यानी कि एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना। श्वेत क्रांति 2.0 के तहत सरकार का लक्ष्य अगले पांच सालों में डेयरी सहकार समितियों द्वारा दूध की खरीदी को 50% तक बढ़ाना है। अमित शाह की यदि बात की जाए, गृह मंत्री तो हैं ही और ये सहकारिता मंत्रालय भी देख रहे हैं। इनका निर्वाचन क्षेत्र गुजरात का गांधीनगर है और इन्होंने अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश के कुरनूल में भगवान श्री राम की जो सबसे बड़ी प्रतिमा बनने जा रही है इसकी आधारशिला रखी है। इसके अलावा इन्होंने जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में स्टेच्यू ऑफ पीस यानी कि शांति की प्रतिमा का अनावरण किया था। पीयूष गोयल जी की यदि मैं बात करूं, कल हमने देखा था कि इनके द्वारा भास्कर पोर्टल लॉन्च किया गया। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी नीति आयोग की अध्यक्षता करते हैं, जो कि योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था। निर्मला सीतारमन जी वित्त मंत्री हैं ही, इसके अलावा जीएसटी परिषद की अध्यक्षता करती हैं। राजस्थान के उदयपुर में अभी हाल ही में इन्होंने जीएसटी भवन का उद्घाटन किया था। सवाल नंबर पांचवा है, केंद्र सरकार ने किस देश की सीमा पर यानी कि बॉर्डर पर बाड़ लगाने के लिए, एक तरह का बाउंड्री खींचने के लिए इकतीस हजार करोड़ रुपए ये मंजूर कर लिए हैं। तो ये बाड़ा बनाने जा रही है भारत सरकार भारत और म्यांमार की बॉर्डर पर, और ये कारण पहले भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। डिटेल पढ़ने से पहले सबसे पहले आप म्यांमार की लोकेशन देखिए। ये भारत के कुल चार भारतीय राज्य हैं जिनसे सीमा साझा करता है। सबसे ऊपर अरुणाचल प्रदेश है, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर और मिजोरम। चारों के नाम भी मैंने मेंशन करे हैं कि म्यांमार की एक हजार छह सौ तिरालीस यानी कि one six four three kilometre लंबी सीमा है, जो कि चार भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम इन राज्यों से होकर के गुजरती है। दोनों देशों के बीच में पहले मुफ्त आवाजाही की व्यवस्था थी, जिसे केंद्र सरकार पहले ही समाप्त कर चुकी है। अभी मुफ्त आवाजाही व्यवस्था ये क्या थी? फ्री मूवमेंट रेजिमेंट। देखिए, फ्री मूवमेंट रेजिमेंट के तहत इस बॉर्डर के करीब रहने वाले जो लोग हैं ये बिना किसी दस्तावेज के, बिना किसी डॉक्यूमेंट के एक दूसरे के क्षेत्र में 16 किलोमीटर तक जा सकते थे। 16 किलोमीटर तक जाने की अनुमति थी, लेकिन सिक्योरिटी पर्पज से भारत ने इस व्यवस्था को खत्म किया और इस देश के साथ ये जो बाड़ा बनाने जा रही है इसके लिए लगभग इकतीस हजार करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं।
म्यांमार ये दक्षिण एशिया का एक देश है जिसे पहले बर्मा के नाम से जाना जाता था। 1948 में आज़ादी मिली। कैपिटल इसकी नायपीडो, करेंसी क्यात है। और जब जब म्यांमार का डिस्कशन आता है, ऑपरेशन करुणा आप लोगों को मैं पढ़ा चुकी हूँ। ये जो म्यांमार है ना, ये मोचा साइक्लोन से प्रभावित था, जिसे हेल्प करने के लिए भारत ने ऑपरेशन करुणा की शुरुआत करी थी। अब यहाँ पर म्यांमार, लाओस और लाओस के बगल में आप वियतनाम देख सकते हैं। यहाँ भी अभी तूफान आया हुआ है, जहां पर भारत ने हेल्प करने के लिए ऑपरेशन सद्भाव की शुरुआत करी है, जो कि कल ही करंट अफेयर में हमने देखा है। नेक्स्ट चलते हैं, सवाल नंबर छठवां है, भारतीय महिला फुटबॉल टीम के नए मुख्य कोच के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो अभी हाल ही में जो संतोष कश्यप हैं, ये भारतीय महिला फुटबॉल टीम के नए मुख्य कोच बनाए गए हैं। किनके स्थान पर? चाओबा देवी के स्थान पर। उनका पहला कार्यभार अक्टूबर में शुरू होने जा रहा है। काठमांडू में जो सैफ यानी कि South Asian Football Federation championship शुरू होगी तब से। वह इंडियन सुपर लीग, ये भी फुटबॉल से रिलेटेड है। Indian football sorry Indian Super League में North East United football club और हाल ही में ओडिशा फुटबॉल क्लब के सहायक कोच के रूप में भी रह चुके हैं। बात की जाए यदि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की, तो हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। कल्याण चौबे ये हो जाएंगे वर्तमान में इसके प्रमुख। ऑप्शन के थ्रू यदि हम देखें तो अमोल मजुमदार ये कौन है? तो ये भी हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच बनाए गए हैं। हरेंद्र सिंह हॉकी महिला टीम के नए मुख्य कोच बनाए गए हैं। मैं यहाँ से स्पष्ट लिख देती हूँ, वरना फिर आप जब पीडीएफ पढ़ेंगे तो कंफ्यूज होंगे। जो पुरुषों का क्रिकेट है इसके मुख्य कोच गौतम गंभीर है। महिलाओं के अमोल मजुमदार, हॉकी में हरेंद्र सिंह और अजिंक्य नायक ये भी हाल ही में मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष बने हैं। सवाल नंबर सातवां है, भारत ने किस देश को संधु सिंधु ज... अगला सवाल है, भारत ने किस देश को सिंधु जल संधि पर दूसरा नोटिस भेजा है? तो ये भी हाल ही में भारत के द्वारा भेजा गया है पड़ोसी पाकिस्तान को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु नदी विवाद के बारे में यदि आप नहीं जानते हैं तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बेसिक जानकारी दे देती हूँ कि भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता है जो ये 19 सितंबर 1960 1960 को हुआ था। और इस संधि पर भारत के जो उस समय तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू और उस समय जब पाकिस्तान के राष्ट्रपति हुआ करते थे अयूब खान, इनके बीच में हस्ताक्षर किए गए थे। समझौता किस बात को लेकर के था ये भी बेसिक में बता देती हूँ कि इस समझौते का मकसद सिंधु नदी और उसकी पांच सहायक नदियां झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज, ये पांच सहायक नदियां हैं। इनके पानी के बंटवारे को लेकर के दोनों देशों के बीच में सहमति बनी थी। जो समझौता हुआ था उसके मुताबिक जो सिंधु नदी है, सिंधु हो गई, चिनाब हो गई, सिंधु, चिनाब और झेलम, ये वेस्ट की पाँच नदियाँ हैं, यानी कि पश्चिमी नदियाँ, इसका कंट्रोल पाकिस्तान को दिया गया, जबकि जो पूर्व की तीन नदियाँ हैं, रावी, व्यास, सतलज, यहाँ से मेंशन कर देती हूँ, रावी, व्यास, सतलज, इसका कंट्रोल भारत को दिया गया। अब ये समझौता तो हो गया, इसकी मध्यस्थता भी वर्ल्ड बैंक के द्वारा की गई थी और इस समझौते के प्रावधानों में समय-समय पर बदलाव भी किया जा सकता है। इस समझौते को दुनिया के सबसे सफल जल समझौतों में से एक माना जाता है, लेकिन बावजूद इसके विवाद की स्थिति बढ़ जाती है। अभी देखिए, भारत के द्वारा इसे दूसरा नोटिस भेजा गया है। ये कदम पाकिस्तान द्वारा संधि की शर्तों का उल्लंघन करने के आरोपों के बाद उठाया गया है। भारत का ये कहना है कि पाकिस्तान ने सिंधु और उसकी सहायक नदियों के पानी के उपयोग में अनियमितताएँ की है, जो संधि के प्रावधानों का उल्लंघन करता है। ये नोटिस दोनों देशों के बीच जल विवाद को और भी बढ़ा सकता है और स्थिति को सुलझाने के लिए दोनों पक्षों के बीच बातचीत जरूरी है। नोटिस भेज दिया गया है पाकिस्तान को। पाकिस्तान ये रेड क्लिफ लाइन के माध्यम से भारत से सेपरेट होता है। राजधानी इस्लामाबाद, करेंसी रुपया, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ये इसी साल बनाए गए हैं। हाल ही में हमने करंट अफेयर में पढ़ा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं मोहसिन नकवी, ये एशियाई क्रिकेट परिषद के अगले अध्यक्ष बनने जा रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अंपायर बनने वाली पाकिस्तान की पहली महिला सलीमा इम्तियाज बनी है। साइंस और टेक से रिलेट करेंगे तो फतह टू मिसाइल का परीक्षण इसी पाकिस्तान ने किया है। अगला सवाल है, किस संगठन ने वर्ल्ड कप में पुरुष और महिला दोनों के लिए समान वेतन की घोषणा की है, समान पुरस्कार राशि की घोषणा? ये भी हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी के द्वारा की गई है। 17 सितंबर को आईसीसी द्वारा वर्ल्ड कप में पुरुष और महिलाओं के लिए समान पुरस्कार राशि की घोषणा की गई, जिसकी शुरुआत अगले महीने यूएई में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने जा रहा है ना, इससे की जाएगी। आईसीसी ने एक बयान में कहा है कि महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की विजेता टीम को 2.34 मिलियन डॉलर का सम्मान यानी कि पुरस्कार राशि दी जाएगी, जो कि 2023 में साउथ अफ्रीका में खिताब जीतने पर ऑस्ट्रेलिया महिलाओं को दिए जाने वाले एक मिलियन डॉलर से 134% अधिक है। यानी कि जितनी राशि अब पुरुषों को मिल रही है विजेता बनने पर पुरस्कार राशि सेम उतनी महिलाओं को मिलेगी। घोषणा की है आईसीसी ने। इसका फॉर्मेशन ईयर 1909, दुबई में हेडक्वार्टर, ग्रेग बार्कले अध्यक्ष हैं। अब एक साल होने जा रहा है वर्ल्ड कप की शुरुआत, ये तो कर दी गई थी सितंबर के महीने में, और ये फिर ये नवंबर में मैच चले थे, 19 नवंबर को ये मैच खत्म हुआ था। 19 नवंबर को फाइनल गुजरात के अहमदाबाद में खेला गया था, जिसमें कि विजेता ऑस्ट्रेलिया थी। और इस साल फरवरी के महीने में अंडर 19 वर्ल्ड कप जो कि साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया, इसमें भी विजेता ऑस्ट्रेलिया भारत को हरा करके। आज मैंने दो बार बता दिया कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप महिलाओं का जो होगा ये यूएई होस्ट करेगी। पुरुषों को ऑलरेडी जून के महीने में अमेरिका और वेस्ट इंडीज ने होस्ट किया, जिसमें कि विजेता भारत रही है। वुमन एशिया कप ये भी मैंने बता दिया, होस्ट किया श्रीलंका ने, विजेता श्रीलंका है। आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल पहली भारतीय महिला बनी है डायना एल्डूजी। फीफा की यदि मैं बात करूँ, फीफा यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन 1904, 1909 फॉर्मेशन ईयर है।
ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। देखिए फीफा यदि मैं वुमन वर्ल्ड कप की बात करूँ ना तो ये होने जा रहे हैं 2027 में, और फीफा मेंस की यदि मैं बात करूँ तो ये होने जा रहे हैं 2026 में। हर चार साल में होता है। 2026 में पुरुषों का फीफा तीन कंट्री मिलके होस्ट करेंगी, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा। मैप में यदि देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका में सबसे पहले आप देखेंगे कनाडा है, फिर उसके नीचे यूएसए है, फिर मैक्सिको है। महिलाओं का जो फीफा वर्ल्ड कप है फर्स्ट टाइम होस्ट करने जा रहा है ब्राजील। एफआईएच की यदि बात की जाए 1924, 1924 इसका फॉर्मेशन ईयर है, लॉजन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। एफआईएच यानी कि international hockey federation. International Olympic committee की यदि बात की जाए तो 1894 इसका फॉर्मेशन ईयर है, लॉजन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर और थॉमस बाक अध्यक्ष हैं। अभी हाल ही में 2024 का जो ओलंपिक है ये फ्रांस की कैपिटल पेरिस ने ही होस्ट किया है, ओलंपिक और पैरालंपिक दोनों ही। नेक्स्ट है 14 नंबर का हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 की किसने जीती है? ये भी हाल ही में जीत ली है पंजाब ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंजाब ने ओलंपियन सुरजीत सिंह हॉकी स्टेडियम में इसका जो फोर्टीन्थ एडिशन था जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप, इसके फाइनल में उत्तर प्रदेश को हरा करके ये खिताब अपने नाम किया है। हरियाणा ने खेलो इंडिया पैरा गेम्स जो 2023 में होस्ट किए थे दिल्ली ने, पहला ही एडिशन था जिसमें ये टॉप पर रहा था। इस साल खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी जो तमिलनाडु ने की, इसमें भी टॉप पर महाराष्ट्र हो जाएगा। दसवां सवाल है, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 19वें दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ किया? तो इसका उद्घाटन इन्होंने भी हाल ही में किया है विशाखापट्टनम में। केंद्रीय नागरिक न्याय और अधिकारिता मंत्री है वीरेंद्र कुमार, इन्होंने विशाखापट्टनम में इसका उद्घाटन किया। दिव्य कला मेला जो कि वोकल फॉर लोकल का प्रतीक है, दिव्यांगजनों के आर्थिक विकास में सहायता करने के लिए ये विशेष प्रयास है। 2022 में इसकी शुरुआत की गई। विशाखापट्टनम में इसका 19वां संस्करण आयोजित किया गया। विशाखापट्टनम यहाँ पर मिलन एक्सरसाइज 2024 का आयोजन किया गया, जिसमें कि 50 से अधिक कंट्रीज की नेवी ने पार्टिसिपेट किया। दिल्ली से यदि आप रिलेट करेंगे तो इस साल दिल्ली ने महिलाओं का आईपीएल होस्ट किया था, जिसमें कि विजेता रही थी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। जयपुर के बारे में यदि मैं बात करूं, पिंक सिटी या भारत का पेरिस आप इसे कह सकते हैं, राजस्थान की कैपिटल है। और पुणे से यदि आप रिलेट करेंगे तो है तो ये महाराष्ट्र में, पुणे में स्थित है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर। इसके अलावा Aga Khan palace, chemical laboratory of India, ये भी आपकी पुणे में हो जाएगी। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से आपको ये रिलेट करना है कि एमपॉक्स के लिए पहली वैक्सीन बनाने की घोषणा इसी ने कर दी है। वेनेजुएला के राष्ट्रपति कौन है जिनकी हत्या की साजिश में छह विदेशी गिरफ्तार हुए? ये सवाल मैंने कल आपसे पूछा था, जिसका आंसर था निकोलस मादुरो। आज का सवाल आपका है, हाल ही में किस राज्य में पांच नए पॉक्सो फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित किए जाने को मंजूरी मिली है? आंसर जो भी है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और आज तो फीडबैक देना बनता भी है आप लोगों का। मैं कमेंट बॉक्स में सभी के कमेंट चेक करूंगी। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.